हेलो फ्रेंड्स वेल्कम तो माई चैनल निटिंग लेसन जिसमें आज हम ये दो रंग का डिजाइन बनाना सीखेंगे देखे कितना सुन्दर ये डिजाइन है और किसी भी वूलन प्रोजेक्ट्स पे आप इसे अपलाई कर सकते है तो चलिए आज हम इसे बनाएंगे इसके लिए फंदे हमें देखे कैसे लेने हैं ये जो white strip है ये हमने लिए है तीन फंदों की और ये जो red strip है ये 5 फंदों की तो 3 पलस 5 हो गए 8 एट के multiple में हमें फंदे लेने हैं और plus कर लेना है 3 तो 8 के multiple में मान लीजिए आपने 32 फंदे लिए हैं तो आप इसमें plus 3 करके 35 कर लेंगे तो total ये हमारे सलाई में 35 फंदे हैं चलिए इसे बनाते हैं डिजाइन को चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं देखिए जिस color से हमने border बनाया है हमने side की strip उसी color से रखी है white color का border आपको नीचे हमारा दिखाए दे रहा होगा तो हमने side की strips हैं दोनों वो white color की रखी है तो चलिए 3 फंदे white color के जो हैं वो बुन लेते हैं सीधे ये पहली सलाई है देके 3 फंदे बुनने के बाद आप देखिए यहाँ पर हम कैसे बुनेंगे जो हमारे अगले 5 फंदे हैं उनको बुनेंगे एक फंदा red color से एक फंदा अगला फंदा उससे white color से तीसरा फंदा फिर से red चौथा फंदा white और 15 फंदा red अगले 5 फंदों को इस तरह से देखिए हमने color बदल बदल के बुना हैं अब हमें सारी स्ट्रिप इसी तरह से बुननी हैं जो 3 फंदों की तीसरा भी red चौथा white और 15 फंदा फिर से red चलिए इस सलाई को इसी तरह से हम complete कर लेंगे देखिए पहली सलाई complete होने के बाद अब हम wrong side में आ गए हैं दूसरी सलाई के लिए इस सलाई को हमें as it is उल्टा बुनना हैं मतलब जो फंदे white color के हैं उन्हें white color से उल्टा बुने भाद फंदे red color से उल्टा बुनेंगे है तो ये बिल्कुल आसान अल्य है इसमें हमें कुछ नहीं है बस appetite है इनधी से उल्टा बुक्ते हुए इस सलाई को हमें complete कर लेना है चलिए ये स्केंड सलाई कंप्लीट करके थर्ड सलाई में आ जाते हें देखिए दूसरी सलाई क हमारी complete होई है और अब हम हैं तीसरी सलाई में देखिए इसे हम कैसे बुनेंगे जो white फंदे हैं तीन फंदे उनको तो हमें white ही बुनना है यह तो कभी change नहीं होगे अब यहां पर देखिए हम क्या करेंगे हमने पिछली सलाई में एक फंदा red एक white बुना था यहां पर हम starting में दो फंदे red बुनेंगे देखिए दो फंदे हमने red बुने white जो फंदा था उसे हमने red कलर से बुन दिया और अब यह देखिए तीसरा फंदा जो red कलर से हमने बुना था इसे हम बुनेंगे white कलर से और अगले दो फंदे फिर से red तो अब यहां पर हो गया है हमारे तीन फंद फंदे वाइट, दो रेड, एक वाइट, दो रेड, इस तरह से यह आठ फंदे हमारे बुने गए हैं, फिर से देखिए, तीन फंदे वाइट, दो फंदे रेड, फिर एक वाइट, और फिर से दो फंदे रेड, तो इस तरह से यह पूरी सलाई हमारी कम्प्लीट हो जाएगी, चलिए इसे complete करते हैं देखिए तीसरी सलाई हमारी complete हो चुकी है और अब हम चोती और final सलाई में हैं जिसे हमें दूसरी सलाई के तरह ही as it is बुनना है इल्टा white फंदों को white color से red फंदों को red color से उल्टा बुनते हुए इस चोती सलाई को हम complete करेंगे और इस तरह से ये चार सलाईों को design हमारा complete हो जाएगा अपने वुलन प्रजेक्ट को आगे बढ़ाने के लिए इनी चार सलाईों को repeat करते जाएंगे और ये हमारी design बढ़ती जाएगी पूरे sweater पे चलिए इस सलाई को complete कर देते हैं देखें चार सलाईों को design हमारा ये complete हो गया है अब इस तरह से आगे बढ़ाते बढ़ाते ये देखें आपका इस तरह से बढ़ता जाएगा और बहुत ही सुन्दर लगेगा I hope ये design आप जरूर यूज़ करेंगे इस design आपको कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताईए और वीडियो को like कीजिए, share कीजिए जिससे और लोग भी ऐसे easy design अपने woolen projects में डाल सकें Thank you